नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? I hope सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए दोस्तों, आ गया है बिहार का स्पेशल रेसिपी। बिहार में ये रेसिपी बहुत ज़्यादा फेमस है दोस्तों, तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। बिना सूजी के इतना खस्ता बनने वाला है कि आप लोग हैरान रह जाएंगे। इस रेसिपी को अगर एक बार ट्राई कर लिए तो आप लोग महीनों दिन के लिए बनाकर स्टोर करके हरदम रख सकते हैं और घर के सभी लोग पसंद करेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी है दोस्तों। इसके सामने बिस्किट भी फेल हो जाएगा और बिस्किट ऐसे हेल्दी नहीं होता है, ये रेसिपी बहुत ज़्यादा हेल्दी होगा। इसको khasta thekua कहिए या खस्ता खजूरी कहिए, आप दोनों नाम दे सकते हैं इस रेसिपी को। तो बहुत ज़्यादा खस्ता है दोस्तों। देखिए मैं तोड़ के इसको दिखा रही हूँ और मसल के भी दिखा रही हूँ। वाह, बहुत ज़्यादा एक खास बनेगा। तो एक एक आइडिया को फॉलो कीजिएगा आप लोग और एक एक तरीका को ध्यान दीजिएगा, तब ये रेसिपी आप लोग आसानी से बना पाएंगे। और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। चैनल पे नए होंगे दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे तरह तरह के रेसिपी, रोज़ के रेसिपी आप लोग को देखने के लिए मिले और आप लोग रोज़ के वीडियो आसानी से देख पाएँ। इसलिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब वाला बटन ज़रूर दबाइएगा। तो चलिए मैं चलती हूँ अब बनाने। इसके लिए लेना है सूखा नारियल, जिसको कोकोनट बोलते हैं, ड्राई कोकोनट। इसको पहले कद्दूकस कर लेना है। बारीक वाली जो साइड है उस तरफ से, मोटा नहीं, बारीक कद्दूकस हो जाना चाहिए। तब इसको अगला प्रोसेस पे बताऊंगी, वीडियो पे बने रहिए। देखिए बीच वाला पार्ट भी निकल गया है थोड़ा सा, और आधा से थोड़ा कम कद्दूकस करी हूँ। अब उसको भी चाकू से बारीक कटिंग कर लेना है, उसको फेंकिएगा नहीं, उसको बारीक कटिंग कर लीजिएगा चाकू से। तो देखिए दोस्तों, हो गया है नारियल का बुरादा घर पे तैयार सूखा नारियल से। अगर इसके जगह आपके पास नारियल का बुरादा होगा, देसी कोकोनट, तो वो भी ले सकते हैं, लेकिन मैं नारियल से बना रही हूँ। इस नारियल से अगर बनाइएगा तो आपको मोइन कम लगेगा और रिफाइन घी कम लगेगा उसको मोइन के लिए, क्योंकि इसमें भी तेल होता है, तो इसलिए मैं इसी को यूज करती हूँ और टेस्टी भी ज़्यादा होता है। तो नारियल बुरादा ना करके इसी को कोशिश कीजिएगा कि यूज कीजिए तो ज़्यादा टेस्टी होगा। तो एक कटोरी हुआ है, एक कटोरी थोड़ा सा कम ही है, और उसी कटोर उसी बाउल से लेना है maida. एक ही बर्तन का माप बनाइएगा, कप हो या कटोरी, इस बात को ध्यान दीजिएगा दोस्तों। अब उसी बाउल से लेना है दो बाउल maida और एक बाउल थी चीनी, सॉरी एक बाउल चीनी।
इस बात को ध्यान दीजिए, फिर से मैं बता रही हूँ। नारियल बुरादा एक बाउल, दो बाउल maida, एक बाउल चीनी और हाफ बाउल refine oil और एक पिंच इलायची का पाउडर। चाहे तो आप इलायची कूट के भी डाल सकते हैं। फ्लेवर के लिए बहुत बढ़िया लगता है, टेस्टी टेस्टी लगेगा, इलायची का फ्लेवर आएगा तो, तो इसलिए डालिएगा। अगर पसंद ना होगा तो ना भी डाल सकते हैं, कोई आपका मर्जी। अब इसको पहले हाथ से मिक्स कर लेना है इस तरह से, बढ़िया से मोयन मिक्स हो जाना चाहिए और इसको इस तरह से बंधाना चाहिए। तब इसमें हल्का हल्का पानी छींट छींट करके और बढ़िया से गूँथिएगा, ज़्यादा नहीं। जैसे लिट्टी चपाती और वाटी के डो बनाते हैं रोटी के, उस तरह से नहीं, हल्का हल्का पानी छींटिएगा और तब इस तरह से मिक्स कीजिएगा। ये बहुत बढ़िया परफेक्ट रेसिपी के लिए आइडिया बता रही हूँ, तो इस आइडिया को फॉलो करना ज़रूर है दोस्तों कि मैं इसको कैसे गूँथूँ और कैसे बनाऊँ। तो देखिए मैं हल्का हल्का पानी डाल रही हूँ और हल्के हाथों से इसे मसल रही हूँ। अब इसी तरीके से इसको तैयार कर लेना है, तब अगला प्रोसेस पे बताऊंगी। तो दोस्तों इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे अगर वीडियो देखते होंगे तो फॉलो कीजिएगा, हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए हो गया है तैयार और हाथ में चिपका भी नहीं, बहुत बढ़िया मतलब आटा तैयार हुआ है। अब इसी हाथ से दोनों हथेली से दबा दबा करके इस तरह से अपना साइज अपना मर्जी से दीजिएगा। इस तरह से इसको साइज बनाइए। सारे इसी तरह से तैयार कर लेना है खजूरी। छोटा बड़ा आपका मर्जी, आपको जितना छोटा जितना बड़ा बनाना हो उस हिसाब से बनाइएगा, लेकिन मैं थोड़ा मीडियम इसका साइज दे रही हूँ जिससे बढ़िया लगे खाने में भी और देखने में भी। किसी के यहाँ अगर लेकर जाएंगे तो इस तरीके से अगर बनाएंगे तो यही साइज दीजिएगा, ज़्यादा बढ़िया लगेगा, मार्केट जैसा लगेगा कि ये लगता है मार्केट का ही कोई कुकीज़ है। कुकीज़ से कम नहीं रहेगा दोस्तों। तो देखिए ये हो गया है तैयार। अब इसको थोड़ा सा लुक ऊपर से देना है, तो एक ढक्कन ले लेना है, कोई भी ढक्कन ले लीजिए। अब इस ढक्कन लेने के बाद में हल्का हल्का इस तरह से प्रेस करना है ऊपर से। तो देखिए बिना सांचा के कितना बढ़िया इसका लुक बन गया, डिजाइन बहुत बढ़िया बन गया। तो इस डिजाइन से बनाएंगे तो बहुत स्पेशल लगेगा। बिना सांचा वाला इसी डिजाइन से आप ठेकुआ बनाइए और खजूरी बनाइए तो एक कुकीज़ वाला भी लुक लगेगा और टेस्टी बहुत ज़्यादा लगेगा दोस्तों, यकीन मानिए। अब इधर रिफाइन ऑयल गर्म हो गया है, सरसों ऑयल में ना बनाइएगा, घी में आप बना सकते हैं, रिफाइन ऑयल में बना सकते हैं, लेकिन सरसों ऑयल में नहीं। अब इसको तल लेना है।
तेल गरम होने के लिए फ्लेम को हाई रखिएगा, लेकिन तेल बढ़िया गरम हो जाएगा तब इसको फ्लेम को मीडियम टू लो पर रख के इसको पकाना होगा। हाई फ्लेम पे पकाइएगा नहीं दोस्तों, इस बात को ध्यान दीजिएगा। हाई फ्लेम पे पकाने पर इसमें से चीनी घुलने लगता है और अगर मीडियम टू लो पर पकाइएगा तो चीनी ऊपर से दिखेगा, एकदम साबुत दाना चीनी का दिखता है, घुलेगा नहीं। इस बात को ध्यान दीजिए और इस तरीका को एक बार फॉलो करके बनाइए और तब बताइएगा कि सच में ये बात मैं सच बताई हूँ या झूठ। हाई फ्लेम पे चीनी पक्का घुल जाता है, मैं हाई फ्लेम पर भी बना के देखी हूँ कभी। और मीडियम टू लो पे बनाइएगा तो चीनी साबुत साबुत दिखेगा, जिससे इसका लुक भी खास लगेगा और खाने में स्वाद भी खास लगेगा। और थोड़ा मोटा मोटा आकार है इसका, तो मीडियम टू लो पर अंदर तक बढ़िया क्रिस्पी पकेगा। दरारें आ जाएगा लेकिन टूटेगा नहीं, कच्चा नहीं रहेगा अंदर तक, बहुत परफेक्ट बनेगा ये रेसिपी। तो मीडियम टू लो पर ही आप लोग फ्राई कीजिएगा, इस बात को ध्यान दीजिएगा। फ्राई से लेकर बनाने तक के एक एक आइडिया इसमें ऐसा है दोस्तों कि बीच में अगर वीडियो स्किप किए तो ये रेसिपी नहीं बनने वाला, कढ़ाई में बिखर भी सकता है। तो इसलिए इस वीडियो को फुल वॉच कीजिए और इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइए। सब लोग पसंद करेंगे और पसंद के साथ साथ फरमाइश करेंगे हरदम बनाने के लिए। तो देखिए हो गया है तैयार। अब इसको मैं अलग बर्तन में निकाल रही हूँ। इसका लुक देखिए कितना खास लग रहा है दोस्तों, बहुत ज़्यादा है स्पेशल। इसको बनाते बनाते मेरे घर में बच्चे या सब लोग पसंद करते हैं और बच्चे तो लूट खा जाते हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होता है। तो ऐसे तो लुक मेरा वीडियो में देख रहे हैं आप लोग, लेकिन इसका स्वाद चखिए, एक बार बनाइए ज़रूर और इस रेसिपी को टेस्ट को बताइए कि कैसा लगा। तो इस तरह से रेसिपी बनाइएगा आप लोग। ये बिहार का फेमस रेसिपी है, लेकिन खाने में ज़बरदस्त है इसका स्वाद और लुक तो देख ही रहे हैं कितना ज़बरदस्त है इसका। वाव! तो इस परफेक्ट रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिए और इसी तरीके से ट्राई कीजिए। किसी के यहाँ मेहमान बन के जाएंगे तो ले जा सकते हैं, अच्छा लगेगा। और ऐसे भी महीने दिन के लिए, दो महीनों के लिए भी रख सकते हैं स्टोर करके, बना करके, ज़्यादा बना करके रख देंगे। तो देखिए कितना खस्ता भी बना हुआ है। तो इस रेसिपी को सब लोग पसंद करेंगे।
छोटे छोटे ब्रेकफास्ट में भी ये चलने वाली रेसिपी है। शाम के लिए चाय के साथ हर चीज़ में ये रेसिपी काम आने वाली है। तो इंस्टाग्राम फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा और इसका वीडियो देखिएगा। आप लोग यूट्यूब चैनल को सपोर्ट सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ अगले दिन और रोज़ के रेसिपी देखने के लिए मेरा चैनल पे एक बार जाइए आप लोग। Bye bye.